नमस्कार आपका स्वागत है सारी यूटूब चैनल पर मैं नवल किशो हूँ नीरो थरपिस्त इस वीडियो में आपको बता हुआ कि अकर किसी को हेरिंग प्रोग्रम है और खास वह से टेलाइटिस की प्रोग्रम है जिनको कान में सीटी बजली के वाज आती है जिनको घंटी बजली के वाज आती है चैनल पर में कौन सा पॉइंट करना ची delayed माम करना केना में आप दूसरी को दे सकते हैं या दूसरी से ले सकते हैं यह बहुत effective treatment है और कान की किसी भी पिकार की समस्था में बहुत अच्छा effect करता है चाहे वो समस्था कान की पैनेटिस की हो चाहे वो आपको कान में कम सुनाई दे रहा हो या घंटी जैसे आवाज नेजर आ रही हो या जैसे साई-साई की आवाज आती है वो आवाल आ रही हो जीकुर जैसे आवाज नेजर आ रही हो तो ऐसी सभी समस्थाओं में आपको कान में एक treatment दलोगा जिसे हम भीरोटर्व में hearing point बोलते हैं इस hearing point अब बहुत अच्छा इसके माल है और बहुत अच्छे इसके result देखे गए हैं तो वही hearing point आज आपको में सिखा रहा हूँ और बड़ी ध्याज साब सीखिए बड़ी साथन की साथ आप उसको करेंगे तो patient को निश्चित तोर परग पड़ेगा तो सबसे पहले हम जिसमी patient को देंगे उसको बिठा लिजे माल लिजे इनको कान में समस्था है और hearing के समस्था है तो इनके कान में हम थोड़ा सब पहले पॉडल लगाएंगे इस तरीके से पॉडल लिया और यहाँ पर कान के आगे की तरफ पॉडल लगाएंगे और नीचे यहाँ पॉडल लगाना है और हलका सब पीछे की तरफ लगाना है इस तरीके से हमने यह पॉडल लगा दिया कान के चारों तरफ सबसे पहले हम यहां से अंगुठा रखेंगे और नीचे की तरफ 15-16 ग्रब करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारह ब 1213 14 15 16 फिर यहां से थोड़ा और नीचे की तरफ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारह 15 15 16 इस तरीके से हमने पहले यहां 15 16 ग्रब कर यहां 15 16 ग्रब किया उपफिर यह यहां 15 16 ग्रब कर H ये करने के बाद में आप दोनों उंगलियों से इस तरीके से ग्रिपिंग बनाकर ये भी 15-16 वार आप रब करेंगे इस तरीके से 15-16 वार रब करेंगे और फिर उपर से नीचे 15-16 वार रब करेंगे उसके बाद में आप अंगुठे से या उंगली से जैसे आपको comfortable हो अंगुठे से ऐसे जाएंगे और पहले नीचे की तरफ प्रेस करेंगे हलका सा नीचे की तरफ प्रेस किया और हलका सा उपर की तरफ प्रेस किया हलका सा आगे की तरफ प्रेस करेंगे और हलका सा पीछे की तो ये प्रैस करने से यहां अंदर की कोई भी ब्लॉकेज होगी वो खुल जाएगी उपर नीचे आगे पीछे इस तरीके से हमने यह उपर नीचे क्लॉगवाइस किया प्रैस किया इसके बाद में इस कान को इस तरीके से बंद कर दीजिए बंद करने के बाद में आप हलका से तिक टिक करिए यहां पर और यह साउंड उनको बहुत तेज लगेगा इसलिए बहुत हलके से करेंगे इस साउंड के करने के बाद में दोनों कानों को चाहिए इसमें आपने टीटमेंट दिया हो या ना दिया हो दोनों कानों को में आप बंद करिए वैक्यूम क्रिएट पाद में एक तम ज्चके से छोड़ दीजिए Dura से वैक्यूम करीट करें और 15 से sm गैला करने के बाद में छोड़ दीजिए VAC hr3 औरalgर हम पांच सेад करें के भार हम करेंगे जिवाद में कोई दिक्कत ना हो दर्द ना हो यह हलकी से हैं चारो तरफ मसाज करकर यह treatment complete करेंगे यह treatment देने के बाद में आप regular treatment जब आप देने तो हफते भर के treatment के बाद में धीरे-धीरे इनकी कान में जो आवाज साइंस तरह के आवाज आती है घंटी के आवाज आती है या इनको जो जीमुर की आवाज है वो है या टेरैटिस की समझतर है वो धीरे-धीरे इनकी ठीक हो जाएगी और इनकी आवाज आनब बंद हो जाएगी लॉजिक यह है कि हम कोई भी ब्लॉकी है उसको आप ठोल दीजिए कोई भी वहाँ पर स्वैलिंग है उसको खतम कर दीजिए और वहाँ पर वैक्वून क्रियेट करकर उसको रिलीज कर दीजिए जब इस तरीकिसे आप करेंगे तो कुछी दिन के टिट्पन के बाद में कान की कोई भी प्रोग्लम को बुठीक हो जाएगी और उसमें तुरंग फरक आएगा इस वीडियो को अधिक से दिक शेयर करें को कि लागों की संख्या में इस समय 1090 के पेशेंट है हजारों के संख्या में ऐसे गंबीर पेशेंट हैं जिनको कान से बहुत प्रोग्लम रहती है और बहुत बेचेंड रहते हैं तो उनकी हैल्प आप जरूर करिए इस वीडियो को शेयर करें चैनल पर अगर आप नए है तो सब्सक्राइब जरूर करें बैट आइकोन को जरूर प्रैस करें ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचें और आप मरे साथ जुड़े रहे हैं और इसी पिकार जुड़े रहने के लिए आप तक बहुत बहुत झाल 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 झाल